नमस्कार दोस्तों, अगर आपने भारत के नदियों के बारे में पढ़ा होगा तो I am sure कि आपने महानदी रिवर के बारे में डेफिनेटली जाना होगा। महानदी रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है हसदेव नदी। हसदेव नदी जो है महानदी की ट्रिब्यूटरी है और ये जो हसदेव रिवर है वो गुजरती है आपकी एक फॉरेस्ट है जिसका नाम ही है Hasdeo Aranya फॉरेस्ट। तो हसदेव फॉरेस्ट के अंदर माइनिंग को लेकर एक काफ़ी बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई है। राहुल गांधी जी ने भी ये रिसेंटली कुछ स्टेटमेंट दिया है, ये आप देख सकते हो, coal mine extension approved in Hasdeo forest, local tribals protest. तो बहुत लंबे समय से इस पर्टिकुलर वीडियो की मांग हो रही थी, एग्जैक्टली है क्या ये पूरा कंट्रोवर्सी, मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा, काफ़ी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं बहुत कम आपको मौका मिलने वाला है अब इस तरह का, क्योंकि सिर्फ डबल नाइन डबल नाइन में आपको जो पूरा यूपीएससी का कोर्स है जिसके अंदर आपको सभी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, Static, करंट, जो Prelims से लेकर मेंस तक की पूरी तैयारी, सैंपल वीडियोस आपको मिलेंगे। आप हमारे ऐप पर जाइए, वेबसाइट पर जाइए, जितने भी फीचर्स हैं एमसीक्यू के माध्यम से करना, लाइव डाउट सेशन हो गया, आप इसका अवेल कर सकते हो फ़ायदा। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहाँ पर स्टोरीज़ में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है, मतलब कि अचानक से अभी वापस से कंट्रोवर्सी क्यों स्टार्ट हो गई है। देखिए, राहुल गांधी जी अगर आपको याद हो रिसेंटली वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी गए हुए थे और वहां पर स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्शन हो रहा था। तो वहां पर राहुल गांधी जी से पूछा गया कि आपकी पार्टी की जो सरकार चल रही है छत्तीसगढ़ में, आपको पता है इस समय कांग्रेस की सरकार है, तो कांग्रेस की सरकार ने एक कोल माइनिंग को अलाउ कर दिया है हसदेव फॉरेस्ट में। मैं अभी आपको लोकेशंस वगैरह सब दिखाता हूं, लेकिन आप देख पाओगे यहां पर मार्च के महीने में बताया जा रहा है कि सेकेंड फेज ऑफ माइनिंग, और ये सेकेंड फेज किसका, वहां पर एक कोल ब्लॉक है, इस फॉरेस्ट के अंदर एक कोल ब्लॉक है जिसका नाम है परसा ईस्ट केते बसन। ये पर्टिकुलर कोल ब्लॉक में करीब 1136 हेक्टेयर्स की जो जमीन है वहां पर माइनिंग को अलाउ किया गया। इसी को लेकर राहुल गांधी जी से पूछा गया कि आपका क्या कहना है इस पर्टिकुलर डिसीजन को लेकर, तो उन्होंने यहां पर यह कहा कि I have a problem with decision myself, मतलब कि उन्होंने अपने पार्टी के डिसीजन को लेकर ही सवाल खड़ा कर दिया और उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि वहां पर कुछ प्रोटेस्ट जैसी चीजें चल रही हैं और ये प्रोटेस्ट काफी हद तक जस्टिफाइड हैं। तो देखिए यहाँ पर कई बार प्रॉब्लम, इसीलिए कई बार राहुल गांधी जी से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब आपको खुद पता है कि यहाँ पर प्रॉब्लम चल रहा है, यहाँ पर प्रोटेस्ट जस्टिफाइड है, तो आप कुछ एक्शन क्यों नहीं लेते? आप ही की पार्टी की वहां पर सरकार चल रही है तो आपको कुछ उसको लेकर करना चाहिए था। अगर आप चाहते थे इस डिसीजन को टर्न कर सकते थे, तो आपका क्या कहना है इन सारी चीजों को लेकर? तो ये पूरा कंट्रोवर्सी वापस से न्यूज में आ गया। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जो छत्तीसगढ़ के सीएम हैं उन्होंने डिफेंड किया, उन्होंने कहा कि जो परसा कोल माइनिंग है वो देश के लिए जरूरी है, देश के अंदर अगर हमें पावर जनरेशन करना है तो वहां पर कोयले की आवश्यकता होगी और इसी की वजह से हमने इसको अलाउ किया है। तो चलिए इस पूरे फॉरेस्ट के कंट्रोवर्सी को समझते हैं। सबसे पहले तो आपको इस फॉरेस्ट को जानना होगा।
अगर आप छत्तीसगढ़ का मैप आपको ध्यान में हो, ये आप देख सकते हो, ये छत्तीसगढ़ का मैप है और इसके नदन वाले साइड में यहाँ पर करीब आप कह सकते हैं ये जो नदन वाला साइड है, तीन डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेगा। एक है इसका नाम है कोरबा, सुजापुर और सरगुजा। ये तीन डिस्ट्रिक्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर घिरा हुआ है पूरा ये फॉरेस्ट, जिसको Hasdeo Aranya फॉरेस्ट कहा जाता है, ठीक है। तो इसका पूरा नाम जो है आप देख सकते हो Hasdeo Aranya फॉरेस्ट, ठीक है। ये बायोडायवर्सिटी के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। वहां पर साइजेबल ट्राइबल पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगा। अगेन यहाँ पर राइट साइड में भी ये जो मैप है इस तरह का कुछ वो आपको देखने को मिल सकता है, Hasdeo Aranya फॉरेस्ट। और इसी फॉरेस्ट के अंदर यहाँ पर आपको कोल माइनिंग, क्योंकि बताया जाता है कि ये बायोडायवर्सिटी के लिए तो फेमस ही है, लेकिन बड़े पैमाने पर यहाँ पर कोल डिपॉजिट्स पाए जाते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर 2022 में एक रिपोर्ट रिलीज किया गया था by Indian Council of Forestry Research and Education, जो कि directly Ministry of Education sorry Ministry of Environment Forest and Climate Change के अंदर आती है, और उन्होंने Hasdeo Aranya फॉरेस्ट को टर्म किया था largest unfragmented forest in central India, मतलब कि मध्य भारत में it is one of the largest unfragmented, यहां पर जिसको कोई परेशानी नहीं किया गया हो, छेड़ा ना गया हो, और वहां पर आपको प्रिस्टाइन साल जो फॉरेस्ट होता है, टीक जो लकड़ी होती है, वो वहां पर देखने को मिलता है। तो काफी बड़ा बायोडायवर्सिटी है इस पर्टिकुलर फॉरेस्ट की, महत्वता भी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन जहां तक कोल माइनिंग की बात है इस फॉरेस्ट के अंदर, देखो इसकी जो कोल माइनिंग है वहां पर बताया जाता है कि इस पूरे फॉरेस्ट के अंदर 1880 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ यहाँ पर Hasdeo Aranya कोल फील्ड देखने को मिलता है। अब इस कोल फील्ड को करीब 23 कोल ब्लॉक्स में डिवाइड किया गया है, करीब 23 कोल ब्लॉक्स वहां पर पाए जाते हैं। और इसका जो माइनिंग का डिमांड है कि वहां से कोयला निकालना चाहिए, ये डिमांड करीब 2010 में स्टार्ट हुआ था। 2010 में आपको पता है छत्तीसगढ़ के अंदर बीजेपी की सरकार थी और उन्होंने यहां पर फॉरेस्ट क्लियरेंस के लिए रिकमेंड किया था for diverting 1898 hectares of forest land for PEKB। देखो ये जो पूरा कंट्रोवर्सी है ना, जिस कोल फील्ड की हम बात कर रहे हैं वहां पर इस फॉरेस्ट के अंदर, इसका नाम है परसा ईस्ट एंड केंटे बसान। ये पर्टिकुलर कोल फील्ड के लिए अलाउ किया था 2010 में छत्तीसगढ़ की सरकार ने। और ये बेसिकली ये जो कोल फील्ड है ना, ये बताया जाता है कि इसको रन किया जाता है बाय अडानी एंटरप्राइजेस, इसकी ऑफिशियल माइन डेवलपर और ऑपरेटर है, क्योंकि कहीं पर भी माइनिंग वगैरह है, कोयला कहां पर होगा, कितनी क्वांटिटी होगा, तो वो कंपनी उसको देखती है। तो ये सब कुछ अडानी एंटरप्राइज देख रही थी। लेकिन उससे जो कोयला निकलेगा वो किधर जाएगा, तो बताया गया कि ये जो पूरा कोयला एलोकेट किया गया था, ये किया गया था राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, मतलब राजस्थान के अंदर जो पावर प्लांट्स हैं कोयले से चलते हैं, वहां पर इनको एलोकेट करना था। तो 2010 में ये डिसीजन छत्तीसगढ़ की सरकार ने लिया। तो उसी समय यहां पर प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया था बाय फॉरेस्ट ड्वेलर्स और पूरा मामला कोर्ट के अंदर चला गया। यहां पर कई सारे जो फॉरेस्ट असेसमेंट रिपोर्ट्स हैं उसको लाने पे मजबूर किया गया। 2011 में आप देख सकते हो, जून 2011 में सेंटर, सेंटर में आपको पता है कि कांग्रेस की सरकार थी, तो फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी जो कि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के अंदर आती है, उन्होंने यहाँ पर इसके खिलाफ डिसीजन ले लिया। मतलब छत्तीसगढ़ की सरकार ने यहाँ पर इसको क्लियरेंस दिया कि हम चाहते हैं कि माइनिंग हो, लेकिन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के अंदर ये जो कमेटी है उन्होंने यहाँ पर इसको डाइवर्ट करने से मना कर दिया, कहा कि यहाँ पर माइनिंग नहीं होनी चाहिए। लेकिन कांग्रेस पार्टी के जो जयराम रमेश जी हैं, जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर थे, उन्होंने इस डिसीजन को ओवर रूल कर दिया और कहा कि नहीं, यहां पर हम कोल माइनिंग अलाउ करेंगे। हाँ, कोल माइनिंग अलाउ करेंगे बट डेंस फॉरेस्ट में नहीं होगा। डेंस फॉरेस्ट के बाहर मतलब अलावा जो एरियाज हैं वहीं पर कोल माइनिंग को अलाउ किया जाएगा। और फाइनली 2012 में जो है पहले फेज, जो अभी मैंने आपको बताया ना, ये सेकंड फेज क्लियर किया गया था। जो पहला फेज है वो 2012 में फॉर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के द्वारा ही क्लियर कर दिया गया था और इसके अंदर बताया गया कि 762 हेक्टेयर्स ऑफ जो माइनिंग है वो की जाएगी और वहां पर 137 मिलियन टन्स ऑफ कोयला जो है पाया जाएगा। ठीक है, तो ये पहला क्लियरेंस हुआ। अभी इसी साल मार्च के महीने में जो सेकंड फेज ऑफ माइनिंग है, अगेन इसका कोयला कहां जाएगा, राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम को। तो जो सेकंड फेज है यहां पर 1136 हेक्टेयर्स ऑफ कोल माइनिंग जो है ये आपका अलाउ किया गया है। इसी को लेकर ये जो सेकंड फेज क्लियर किया गया है, इसी को लेकर अब वापस से काफी ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है। क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है? डेफिनेट सी बात है, एनवायरमेंटल इंपैक्ट। 2022 में मई के महीने में दो स्टडीज की रिपोर्ट आई है, एक है ICFRE और दूसरा है wild life institute of India. दोनों के द्वारा अंडरलाइन किया गया है कि ये काफी इंपॉर्टेंट है बायोडाइवर्सिटी के पर्सपेक्टिव से, और अगर माइनिंग वहां पर अलाउ किया जाएगा तो काफी बड़ा इंपैक्ट आएगा इस पूरे बायोडाइवर्सिटी में। इनफैक्ट यहां पर ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट को भी दर्शाया गया इस रिपोर्ट के अंदर और कहा गया कि छत्तीसगढ़ के अंदर ऑल्दो आप दूसरे राज्य से कंपेयर करो तो एलिफेंट्स की संख्या कम है, लेकिन उसके बावजूद भी जो नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स होते हैं, ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट होता है, वो कहीं ज्यादा है। और अगर इसी तरह से उनका हैबिटेट लॉस होता रहा, फॉरेस्ट को फर्दर क्लियर किया गया, तो ये जो संख्या है ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट का, ये और ज़्यादा बढ़ता जाएगा और जो एलिफेंट की मूवमेंट है वो अर्बन एरियाज में होने लगेगी। तो ये सारे प्रॉब्लम्स आगे आने वाले समय में और बढ़ जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर ICFRE ने अपने रिपोर्ट में जो वहाँ की कम्युनिटी है उनको भी यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर बोला और कहा कि उनका जो लाइवलीहुड है, उनकी जो आइडेंटिटी है, कल्चर है, वो लॉस में जा सकती है और जो ट्राइबल पीपल हैं उनको काफ़ी बड़ा नुकसान होगा इस पर्टिकुलर माइनिंग से। लेकिन अपने रिपोर्ट में यहाँ पर उन्होंने कहा कि चार ब्लॉक में जो है वो माइनिंग कंसिडर किया जा सकता है, वो है तारा, परसा और PEKB जो मैंने बताया यहाँ पर सेकंड फेज के लिए क्लियरेंस हुआ है, और केंटे एक्सटेंशन। ठीक है, तो यहाँ पर कहा गया कि आप चार जगह स्टार्ट तो कर सकते हो लेकिन स्ट्रिक्ट एनवायरमेंटल सेफगार्ड आपको फॉलो करना होगा। लेकिन उन्होंने ये भी कहा है बार बार अपनी रिपोर्ट में कि अगर आप करते हो तो अगेन जो हैबिटेट है जो कि काफ़ी रेयर है, एंडेंजर्ड है, उसको बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो ये आपको थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है कि अभी भी रिपोर्ट्स के द्वारा बताया जा रहा है कि यहाँ पर यहाँ पर जो माइनिंग है वो नहीं करनी चाहिए। अभी भी कई सारे मामले कोर्ट्स के अंदर पेंडिंग हैं, अभी भी बहुत सारी स्टडीज़ बाकी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मार्च 2022 में छत्तीसगढ़ की सरकार ने इसको अप्रूव कर दिया और इसीलिए ये लंबे समय से आपका न्यूज़ में बना रह रहा है। अब आते हैं प्रोटेस्ट को लेकर। देखिए, कई सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कई इंडिविजुअल्स पिछले एक दशक से दस वर्षों से ज़्यादा हो गया है, उनके द्वारा कैंपेन किया जा रहा है। पिछले साल अक्टूबर 2021 में 300 किलोमीटर का लॉन्ग मार्च निकाला गया था, जिसमें करीब साढ़े तीन सौ पीपल लोग जो हैं ट्राइबल कम्युनिटी से वो लाए गए थे रायपुर के अंदर। इसके अलावा इस तरह की लगातार आपको पिक्चर्स देखने को मिलेंगी। आपको चिपको मूवमेंट के बारे में पता होगा उत्तराखंड वाला, तो वैसा ही कुछ आपको दृश्य यहाँ पर देखने को मिलता है। इस तरह से चिपक गए हैं लोग जो हैं, इसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया जा रहा है। ट्वेंटी फोर्थ मई को यहाँ पर जो राजस्थान को ये जो कोयला मिलना था, उनके जो विद्युत निगम लिमिटेड, इनके जो सीएमडी हैं, उन्होंने कहा कि अगर राजस्थान को कोयला नहीं मिला यहाँ से तो काफ़ी बड़ा कोयले की क्राइसिस आ सकती है, मतलब पावर क्राइसिस आ सकती है। और साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि जो एक्टिविस्ट हैं जो कि इस पूरे प्रोटेस्ट को लीड कर रहे हैं, वो लोकल पीपल को मिसगाइड कर रहे हैं। करीब आठ लाख ट्रीज जो हैं वो वो प्लांट किया गया है इस पूरे, मतलब कि एक जगह आप कट कर रहे हो ट्रीज तो उसके कई गुना ज़्यादा आपको ट्रीज लगाने होंगे। तो ऐसा उन्होंने कहा कि हमने ऑलरेडी यहाँ पर ट्रीज लगवाए हैं, लोकल पीपल को बेनिफिट हो रहा है, जॉब्स मिल रहा है, एजुकेशन मिल रहा है, हंड्रेड बेड हॉस्पिटल्स मिल रहा है। तो एक तरफ यहाँ पर एक्टिविस्ट का कहना है कि नहीं ये गलत हो रहा है, दूसरी तरफ यहाँ पर जो जिनको कोयला चाहिए, जिनको पावर विभाग को कोयला चाहिए, वो कह रहे हैं कि जानबूझ के इस तरह की चीज़ें की जा रही हैं। और इनफैक्ट यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस भी किया गया था दिल्ली के अंदर, उसके अंदर जो जो फ्रेंड्स ऑफ Hasdeo Aranya हैं, मतलब कि यहाँ पर जो सपोर्ट कर रहे हैं इस पूरे प्रोटेस्ट को, उनका कहना था कि जानबूझकर इन कंपनीज के द्वारा फेक ग्राम सभा को कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है दिखाने के लिए ताकि ट्राइबल पीपल की अनुमति है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। और हमें किसी ना किसी प्रकार से ये जो पूरा फॉरेस्ट है, Hasdeo फॉरेस्ट है, उसको बचाने की कोशिश करनी चाहिए। अब देखते हैं एग्जैक्टली अब आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, बट I hope कि ये जो पूरा कंट्रोवर्सी है वो तो एटलीस्ट आपको समझ में आ गया होगा। आप क्या सोचते हो इसको लेकर, क्या करना चाहिए, मिडिल वे क्या होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हैं भारत के अंदर किस टाइप का फॉरेस्ट जो है वो सबसे लार्जेस्ट एरिया ऑक्यूपाई करता है? चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, use this code Ankit flash या फिर स्टेट पीसीएस हो गया, यूपी बिहार, कोई भी आप ले सकते हैं, कोड इस्तेमाल कर लिए तब आपको इतने कम दाम पर यह पूरा कोर्स मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.